वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और हाँ, बेल आइकन भी प्रेस करें।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya ias टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं dhyeya tv पर। हम बात करेंगे DAILY CURRENT AFFAIRS के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडस्ट्रियल कॉरिडोर के विषय में, समझने का प्रयास करेंगे इंडस्ट्रियल कॉरिडोर क्या होते हैं, क्यों बनाए जाते हैं, किन-किन चीज़ों का इसमें निर्माण किया जाता है, इससे क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं, और इसी से जोड़कर समझेंगे कि चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर क्यों खास है। आइए थोड़ा सा हम इसको समझते हैं। सबसे पहले जान लीजिए टॉपिक चर्चा में क्यों है, बाकी सभी चीज़ों को मैं काफ़ी डिटेल में आगे समझाऊंगा। तो अभी क्या हुआ है कि भारत सरकार ने चेन्नई कन्याकुमारी औद्योगिक कॉरिडोर अर्थात सी के आई सी के लिए क्या किया है, एशियाई विकास बैंक अर्थात ए डी बी के साथ चार सौ चौरासी मिलियन डॉलर के एक ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया है। और इससे क्या होगा, जो चेन्नई कन्याकुमारी औद्योगिक कॉरिडोर है उसमें जो परिवहन की सुविधा है उसको सुनिश्चित की जाएगी। यहाँ पर जो उद्योग हैं उन उद्योगों के लिए ऊर्जा, उनके लिए जो है कि जल की व्यवस्था की जाएगी, भंडारण की व्यवस्था की जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर जो हेल्थ है, एजुकेशन का सेक्टर है उसको बढ़ावा दिया जाएगा, जिससे यह जो कन्याकुमारी से लेकर चेन्नई तक का क्षेत्र है, यहाँ पर जो भी औद्योगिक क्रियाएं होती हैं उनमें उत्पादन बढ़ सके। उत्पादन बढ़ेगा तो उसका भंडारण करना होगा, भंडारण करके उसका फिर क्या करना होगा, एक्सपोर्ट करना होगा। तो ये जो एक्सपोर्ट से लेकर सभी चीज़ें हैं ये तभी सुनिश्चित हो सकती हैं जब यहाँ पर कनेक्टिविटी के साथ साथ ऊर्जा, भंडारण, जो भी प्रक्रियाएं होती हैं उन सभी के लिए बेहतर सुविधाएं। और इन बेहतर सुविधाओं को सुनिश्चित करने के लिए जरूरी है कि यहाँ पर जो ह्यूमन रिसोर्स जो काम करेंगे उनका भी ख्याल रखा जाए, तो उनके लिए शिक्षा, स्वास्थ्य से लेकर सभी चीज़ों को विकसित किया जाए। कुल मिलाकर अगर देखें तो चेन्नई से लेकर कन्याकुमारी तक का यह जो बेल्ट है इसमें क्या किया जाएगा, उन सभी गतिविधियों को बढ़ाने का प्रयास किया जाएगा, जिससे यहाँ पर जो औद्योगिक क्रियाएं होती हैं उनका विकास तेजी से हो सके। अब यह जो चेन्नई कन्याकुमारी औद्योगिक कॉरिडोर है, जिसको हम सी के आई सी बोल रहे हैं शॉर्ट में, यह क्या है, पहले से ही बन रहे एक कॉरिडोर का हिस्सा है। और कौन सा वो कॉरिडोर है, उसका नाम है ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिसको शॉर्ट में ई सी ई सी के नाम से बोलते हैं। अब ये जो ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर है, जैसा कि नाम से लग रहा है कि पूर्वी तटीय क्षेत्र में बनने वाला इकोनॉमिक कॉरिडोर, और ये कहां से कहां बन रहा है, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश होते हुए तमिलनाडु तक बन रहा है। तो अब क्या किया गया है कि इसी जो तमिलनाडु तक पहले से ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर बन रहा था उसको और आगे बढ़ा दिया गया है चेन्नई से लेकर कन्याकुमारी तक, और इस तरह से क्या होगा, यह जो कॉरिडोर है विकसित होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि यह जो ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक कॉरिडोर है, पूर्वी तटीय जो औद्योगिक गलियारा है, इसके लिए भी वित्त की आपूर्ति कहां से की जा रही है, ए डी बी के द्वारा ही की जा रही है। अब इस पर क्या हुआ, ये जो समझौता हुआ है चार सौ मिलियन का। इस पर हस्ताक्षर करते हुए रजत कुमार मिश्रा, जो कि अतिरिक्त सचिव हैं, उन्होंने इसकी विशेषताओं के विषय में बताया। उन्होंने कहा है कि इससे क्या होगा, इस पूरे कॉरिडोर में अच्छी परिवहन की सुविधा होगी, साथ ही साथ उन सभी चीज़ों का यहाँ पर विकास किया जाएगा जिससे यहाँ के जो औद्योगिक क्षेत्र हैं वह अपना विकास कर सकें और साथ ही साथ यहाँ का जो उत्पादन है वह वैश्विक स्तर पर पहुँच सके। अब थोड़ा सा समझ लीजिए आखिरी औद्योगिक गलियारा क्या होता है। तो किसी क्षेत्र की अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों अर्थात उद्योग, कृषि, सेवा, यातायात, परिवहन, संचार आदि का विकास करने के लिए बनाई जाने वाली आधारभूत संरचनाओं के समग्र रूप को औद्योगिक गलियारा कहते हैं। ये हुआ परिभाषा जिसको समझने में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। अब इसको थोड़ा व्यवहारिक रूप में समझिए। मान लेते हैं आप किसी भी राज्य के हैं। अब आप उस राज्य में जहां जहां पर उद्योग हैं उनकी एक पेटी देखते होंगे। अब उस राज्य में क्या होगा, कुछ पाँच छः ऐसे जिले होंगे जहां पर इंडस्ट्री ज़्यादा होगी। अब जहां पर इंडस्ट्री ज़्यादा है उन सभी जिलों को जोड़ते हुए वहां पर आखिर ऐसा क्या-क्या आप बना सकते हैं जिससे वह पाँच छः जिले आपस में जुड़ जाएं और जो उनका प्रोडक्शन है वह बढ़ जाए। प्रोडक्शन बढ़ने के बाद वह प्रोडक्ट बाजार तक पहुंचे और बाजार घरेलू होने के साथ साथ वैश्विक हो सके। तो उसके लिए जिन जिन चीज़ों का आप विकास करेंगे वही क्या होगा, औद्योगिक गलियारा होगा। अर्थात एक उद्योग की आवश्यकता के अनुसार वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना ही क्या है, औद्योगिक गलियारा कहलाता है। अब जो भी आपने जो अपने राज्य का जिला एज्यूम किया है उनको देखते हुए उन सभी चीज़ों का आप निर्माण करेंगे, चाहे वो परिवहन यातायात से जुड़े हों, संचार से जुड़े हों, ऊर्जा क्षेत्र से जुड़े हों या फिर मार्केटिंग से जुड़े हों, तो उन सभी चीज़ों को हम मिलाकर कहेंगे कि आप क्या कर रहे हैं, एक औद्योगिक गलियारा बना रहे हैं। तो यह क्या होता है, उद्योग और बुनियादी ढांचे का एक तरह से प्रभावी एकीकरण होता है और इससे क्या होता है, उस क्षेत्र का समग्र आर्थिक और सामाजिक विकास होता है। आर्थिक और सामाजिक विकास कैसे होगा, स्वाभाविक है प्रोडक्शन करने के लिए उसमें लोग अपनी सर्विस देंगे, सर्विस देंगे उनको आय अच्छी मिलेगी और आय अच्छी मिले और सर्विस देते रहें उनके लिए आप हेल्थ जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डेवलप करेंगे, उनके बच्चों के लिए एजुकेशन का स्तर बढ़ाएंगे, साथ ही साथ लोगों के पास पैसा होगा तो वह ज़्यादा खर्च करेंगे। आप मॉल से लेकर जितनी आधुनिक सुविधाएं वह खोलेंगे और इससे क्या होगा, उस क्षेत्र का समग्र विकास सुनिश्चित हो पाता है। तो इसी को बोलते हैं औद्योगिक गलियारा। ये जो औद्योगिक गलियारा होता है ये मल्टी मॉडल परिवहन सुविधाओं से युक्त होता है। अर्थात इसमें जो है कि जितने भी परिवहन के अच्छे विकल्प हैं, भंडारण के जितने विकल्प हैं, मार्केटिंग के जितने टूल्स हैं, सभी का इसमें यूज किया जाता है। प्रश्न आएगा इसमें क्या-क्या शामिल होता है, तो इसमें क्या शामिल होता है, इसमें रेल नेटवर्क शामिल होता है, सड़क नेटवर्क शामिल होता है और परिवहन के जितने भी विकल्प हैं, यातायात के जितने विकल्प हैं वो सभी इसमें शामिल किए जाते हैं। इसमें जो है कि बंदरगाह अर्थात पोर्ट को जोड़ा जाता है। बंदरगाह अगर वहाँ पास में कोई है तो वहाँ पर जो आधुनिक कोल्ड स्टोरेज की सुविधा है उसको बनाया जाता है। भंडारण और वेयर हाउस के अलावा वहाँ पर जो भी सामान को एक तरह से प्रोटेक्ट करने, उनकी जो है कि वेयर हाउस का अर्थात उनको एकत्रित करने के साथ साथ कैसे उनको अधिक आसानी से दूसरे स्थानों पर पहुंचा सकते हैं, उन सुविधाओं को क्या किया जाता है, सुनिश्चित किया जाता है। उसके अलावा इस क्षेत्र में जहां पर यह कॉरिडोर बनाए जाते हैं वहां पर औद्योगिक क्षेत्र अगर पहले से हैं तो उनको और प्रमोट करके वहां पर क्षेत्रों को क्या किया जाता है, विशेष आर्थिक क्षेत्रों में कन्वर्ट किया जाता है। इससे क्या होगा कि हर एक इकोनॉमिक कॉरिडोर में कुछ खास प्रोडक्ट का आप निर्माण करेंगे, उनके पास उसका स्पेशलाइजेशन होगा, उनके पास बहुत बड़े मात्रा में वहाँ पर प्रोडक्शन होगा। इसके तहत नॉलेज पार्क आप बनाते हैं, IT park बनाते हैं, लॉजिस्टिक पार्क बनाते हैं। ये जितने पार्क हैं सब क्या करते हैं, कहीं ना कहीं वस्तुओं और सेवाओं की आपूर्ति सुनिश्चित करके उस औद्योगिक कॉरिडोर की जितनी आवश्यकताएं उसकी पूर्ति करते हैं। यहाँ पर जो है कि आधुनिक सुविधाओं वाले आप टाउनशिप बनाते हैं, रियल एस्टेट बनाते हैं, वहाँ पर स्वास्थ्य और शिक्षा जैसी अन्य सुविधाओं को सुनिश्चित करते हैं। और इससे क्या होता है, आपका प्रोडक्शन बढ़ता है, रोजगार ज़्यादा लोगों को मिलता है, निर्यात बढ़ता है, सामाजिक आर्थिक विकास होता है। और सबसे बड़ी बात है, जब नए औद्योगिक कॉरिडोर बनाते हैं तो आप क्या करते हैं, नई मशीनों को लगाते हैं, जिससे उनके द्वारा जो पर्यावरणीय क्षति होती है वो थोड़ा सा कम होती है, क्योंकि अधिकांश चीज़ें अब क्या है, ग्रीन टेक्नोलॉजी की ओर बढ़ रही हैं। लेकिन इतना ही सब कुछ आसान नहीं है, इसमें कुछ चुनौतियां भी हैं। इसके लिए आपको भूमि अधिग्रहण करना होता है, जो कि हमारे यहाँ काफ़ी एक सेंसिटिव मुद्दा है, क्योंकि हमारे यहाँ जनसंख्या ज़्यादा है, साथ ही साथ पारिस्थितिकी और जैव विविधता को नुकसान होता है। बहुत सी जगहों पर ऐसा देखा गया है कि वेटलैंड को जो है कि भर दिया जाता है, या फिर जो कि पेड़ों की कटाई होती है, बांधों को जो है कि छेड़छाड़ की जाती है, ये सभी चीज़ें होती हैं। लोगों का विस्थापन का मुद्दा भी बना रहता है। अब इस तरह से क्या हुआ, हमने ये समझा कि यहाँ पर कई तरह की क्रियाएं होती हैं। अब हमारे यहाँ कुछ जो है कि औद्योगिक जो कॉरिडोर हैं वह बन रहे हैं, उनको थोड़ा सा देख लीजिए। अगर आप सबसे उत्तर में देखेंगे तो आपको दिखाई देगा अमृतसर कोलकाता इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। अब ये अमृतसर से लेकर कोलकाता तक बन रहा है। दूसरा कॉरिडोर देखिए दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। इसके अलावा आप देखिए बेंगलुरु मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, Bengaluru Chennai इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, और उसके बाद देखिए आपको दिखाई देगा Chennai Vizag इंडस्ट्रियल corridor, Kochi Bengaluru इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। अब देखिए जो चेन्नई है ना, चेन्नई से दक्षिण की ओर एकदम कन्याकुमारी जो है वहां तक इस कॉरिडोर को बढ़ाया गया। तो दरअसल हमारे पास एक दो कॉरिडोर नहीं है, पहले से कुछ बहुत से कॉरिडोर पर हम काम कर रहे हैं जिनकी सबकी जानकारी मैं आगे देने वाला हूं। कुछ प्रमुख जो कॉरिडोर हैं उनके विषय में जान लीजिए। जैसा पहला है दिल्ली मुंबई औद्योगिक गलियारा, जिसको शॉर्ट में DMIC के नाम से जानते हैं। इसका विस्तार कहाँ से होगा? महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और हरियाणा के राज्यों में इसको बढ़ाया जाएगा। दूसरा है अमृतसर कोलकाता औद्योगिक गलियारा, पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड राज्यों में इसका विस्तार होगा। तीसरा है जो है कि CVIC अर्थात चेन्नई बेंगलुरु औद्योगिक गलियारा, जो कि आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु और कर्नाटका में होगा। इसी तरह से जो है कि चौथा पूर्वी तट आर्थिक गलियारा, अर्थात जो हमने स्टार्टिंग में जिक्र किया, ये क्या होगा?
इसको बनाया जाएगा पश्चिम बंगाल से लेकर तमिलनाडु तक। ऐसे ही बेंगलुरु मुंबई औद्योगिक गलियारा जो कि महाराष्ट्र और कर्नाटक में बनेगा। अब फिर से इस इमेज को देखिए, देखिए इसके तहत हम क्या कर रहे हैं, उत्तर भारत को दक्षिण भारत से बिल्कुल जोड़ रहे हैं। और इसमें क्या होगा, जब ये सभी क्षेत्र एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएंगे तो यहाँ पर अगर अमृतसर में कोई सामान बनता है तो उसको क्या करना है, अगर एक्सपोर्ट करना है, और एक्सपोर्ट कहाँ करना है, मान लेते हैं इंडोनेशिया करना है या फिर जो है कि फिलीपींस भेजना है, ऑस्ट्रेलिया भेजना है, तुरंत इसी कॉरिडोर का सहारा लेते हुए हम इस सामान को कहाँ तक ला सकते हैं, चेन्नई से ला सकते हैं। और चेन्नई से बाई पोर्ट हम क्या कर सकते हैं, जो है कि ऑस्ट्रेलिया भेज सकते हैं, इंडोनेशिया भेज सकते हैं। ठीक इसी तरह से हर जगह हम क्या करेंगे, जो सामान एक स्थान पर बनेगा उसको आसानी से एक्सपोर्ट कर सकेंगे। जब हमारे पास इतनी अच्छी बेहतर सुविधाएं होंगी तो उससे क्या होगा, जो प्रोडक्शन होता है उस प्रोडक्शन में जो लागत है, चाहे परिवहन की, उत्पादन की, वो सभी कम होंगे, मुनाफा ज़्यादा होगा, हमारा एक्सपोर्ट ज़्यादा बढ़ेगा, साथ ही साथ लोगों को रोजगार मिलेगा। और इसके अलावा जो कि कई तरह के जो हमारे जीडीपी में उसमें सकारात्मक चीज़ें दिखाई देंगी। इसी के कारण इनको बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। जैसे सरकार का लक्ष्य है कि औद्योगिक गलियारों की सहायता से वर्ष 2025 तक हम जो विनिर्माण का योगदान है हमारे जीडीपी में उसको 16% से बढ़ाकर हम 25% तक करें। सरकार जो है कि आ, सरकार ने संसद में एक जानकारी दी थी और संसद में दी गई जानकारी के अनुसार सरकार जो है कि 11 कॉरिडोर पर कार्य कर रही। कुछ कॉरिडोर के नाम यहाँ पर आपको लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं, आप इसको रोककर देख सकते हैं। ये इसलिए जरूरी है कि कई बार आपसे पूछ लिया जाए कि यहाँ पर कोई कॉरिडोर बन रहा है या नहीं, तो इसको ध्यान रखिएगा। यह जो है कि 21 फरवरी 2021 को दी गई एक जानकारी संसद में जो दी गई थी उसके अनुसार है। तो ये जो कॉरिडोर बनाए जाएंगे इसके लिए क्या किया गया है, एक जो है कि national industrial corridor development and implementation trust बनाया गया है। दरअसल पहले क्या हुआ था, वर्ष 2017 में जो पहले से बना हुआ दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर था, क्योंकि पहले इसी कॉरिडोर को आगे बढ़ाने का बात की जा रही थी, इसको बाद में क्या किया गया, चेंज कर दिया गया और जो पहले Delhi Mumbai industrial corridor project implementation trust fund था उसको चेंज कर दिया गया national industrial corridor development and implementation trust के रूप में चेंज कर दिया गया। अब यही क्या करता है, यही ट्रस्ट क्या करता है, इस प्रकार के कॉरिडोर की देखभाल करता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो N I C D I T है यह क्या है, department for promotion of industry and internal trade के अंतर्गत आता है। और यह जो विभाग है किसके तंत्र आता है, कॉमर्स एंड वाणिज्य मंत्रालय के अधीन आता है। तो एक तरह से देखा जाए कि अगर N I C D I T किस मंत्रालय के अधीन आता है तो ध्यान रखिएगा ये किसके अंतर्गत आता है, कॉमर्स और वाणिज्य मंत्रालय के अधीन आता है। विभाग कौन सा है, तो यह जो है कि D P I I T वाला यह विभाग है। तो अब क्या हुआ है, जैसा कि हमने कहा चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की बात चल रही थी, तो इसके तहत क्या होगा, 590 किलोमीटर का जो राज्य राजमार्ग है उनको अपग्रेड किया जाएगा। यहाँ पर जलवायु परिवर्तन के अनुकूल जो उपाय हैं, चाहे वहाँ पर कार्बन एब्जॉर्प्शन का हो, वहाँ पर वेटलैंड को अच्छा करना हो, वहाँ पर जल की आपूर्ति सुनिश्चित करनी हो, या फिर कॉरिडोर बनने से जो भी चीज़ें को क्षति पहुँचती है उसका हो, उसको यहाँ पर अपग्रेड करने का प्रयास किया जाएगा। अर्थात जलवायु अनुकूल जो है कि औद्योगिक कॉरिडोर को बनाने का प्रयास किया जाएगा। जल निकासी की व्यवस्था सुनिश्चित की जाएगी, पुलों का निर्माण किया जाएगा, पहले से बने हुए पुलों का मरम्मत की जाएगी, सड़कों और तटबंधों का विकास किया जाएगा। साथ ही साथ चूंकि यहाँ पर हाई स्पीड की चीज़ें चलेंगे, इसे सड़क सुरक्षा तकनीकी को मजबूत और प्रभावी बनाया जाएगा। और चूंकि यहाँ पर हम जो भी प्रोडक्शन करेंगे उसके लिए हमें एक्सपोर्ट करना होगा, तो तमिलनाडु लघु बंदरगाह विभाग की क्षमता को बढ़ाया जाएगा और इस क्षमता को बढ़ाकर क्या किया जाएगा, उत्पादन को आगे बढ़ाया जाएगा। उत्पादन नेटवर्क में विनिर्माण और निर्यात को इससे बढ़ावा दिया जाएगा। और इस क्षेत्र में अर्थात तमिलनाडु का जो इंजीनियरिंग, ऑटोमोबाइल, फार्मास्यूटिकल्स, बर्ड्स और जो एरोस्पेस का क्षेत्र है उसको तेजी से आगे बढ़ाने का प्रयास किया जाएगा। ये जो कॉरिडोर होगा वह तेईस ट्वेंटी थर्ड जिलों के उत्पादन को बढ़ाएगा, निर्यात को उनको अवसर स्थित करेगा। और यह जो परियोजना है स्थिरता, जलवायु परिवर्तन, लचीलापन और सड़क सुरक्षा को सुनिश्चित करेगा। और इसमें जो है कि इस कॉरिडोर से तमिलनाडु की लगभग सत्तर प्रतिशत आबादी को लाभ मिलेगा। और जैसा कि हमने कहा कि यह जो चेन्नई को, कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर है, ये पहले से ही ईस्ट कोस्ट इकोनॉमिक जो कॉरिडोर बन रहा है पश्चिम बंगाल से तमिलनाडु तक, उसका हिस्सा है, उसके विषय में भी जान लीजिए। तो यह क्या करता है, भारत को जो ये कॉरिडोर है पूर्वी तटीय वाला, यह क्या करता है, भारत को दक्षिण पूर्व और पूर्वी एशिया के व्यापार नेटवर्क से जोड़ता है। जैसे कलकत्ता से लेकर आपने क्या किया, यहाँ पर कन्याकुमारी तक जो है कि कॉरिडोर बना लिया। तो इससे क्या करेंगे कि दक्षिण पूर्व एशिया या पूर्वी एशिया में जो आप व्यापार करना चाहते हैं आसानी से कर सकेंगे। इसकी वित्तीय सहायता किसके द्वारा सुनिश्चित की जा रही है, एडीबी के द्वारा। और वर्ष 2016 में पहले चरण को इसकी मंजूरी एडीबी से ऑलरेडी मिल चुकी है। और पहले चरण में विशाखापत्तनम से चेन्नई तक क्या कर रहे हैं हम लोग, इस कॉरिडोर को विकसित कर रहे हैं। अब चेन्नई से लेकर हम कहाँ, कन्याकुमारी तक के हमने प्रोजेक्ट को आगे बढ़ा दिया। इससे क्या होगा, मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत को बढ़ावा मिलेगा। और इसी के साथ साथ जो सागर माला पहल है उसके तहत हम बंदरगाहों को भी जोड़ सकेंगे और बंदरगाहों का भी विकास सुनिश्चित हो सकेगा। आई होप आप समझ पाए होंगे संक्षेप में कि आखिर पूरा टॉपिक क्या है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.